नमस्कार दोस्तों, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। CTET 2020 के लिए हिंदी के प्रैक्टिस सेट हम जैसे कि बैक टू बैक आपको करा रहे हैं। इससे पहले हमने देखा था हिंदी का प्रैक्टिस सेट नंबर थ्री, जो कि आपको साइड में आई बटन में वीडियो मिल जाएगा। आज हम देखेंगे हिंदी का प्रैक्टिस सेट नंबर फोर। इसके अंतर्गत कुल पंद्रह प्रश्न हम देखेंगे और एक प्रश्न हम आपसे भी जो है वो पूछेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं जो पिछले वाले वीडियो में मैंने प्रश्न पूछा था, वो प्रश्न और उसके उत्तर की। तो पिछले वीडियो में मैंने प्रश्न कौन सा पूछा था? जो पढ़ना है उसका प्रारंभ कहानियों से होना चाहिए, कविताओं से होना चाहिए, अर्थपूर्ण सामग्री से होना चाहिए या वर्णमाला से होना चाहिए। ये मैंने पूछा था सेट नंबर तीन में जो है वो प्रश्न। तो सबसे पहले बात करते हैं इसके उत्तर की कौन सा सही होगा। तो बिल्कुल आपका ऑप्शन नंबर सी जो है यहाँ पर सही होगा, अर्थपूर्ण सामग्री से होना चाहिए। क्यों? क्योंकि वर्णमाला यहाँ पर आपको लग सकता है, बस यही आपका एक कंफ्यूजन वाला ऑप्शन था। वर्णमाला डायरेक्ट नहीं आप सिखाते बच्चे को, बहुत चीजें वो स्टार्टिंग में अपने वातावरण से सीखता है, माता पिता से सीखता है, आस पड़ोस के लोगों से सीखता है। तो वो आप कह सकते हैं अर्थपूर्ण जो सामग्री है उससे पढ़ने का प्रारंभ होना चाहिए। बहुत सी चीजें वो बोलने लगता है, वर्णमाला बाद में सीखता है, उस चीज को लेकर भी आप यहाँ पर समझ सकते हैं। तो आपका उत्तर यहाँ पर अर्थपूर्ण सामग्री से होना चाहिए, ये बिल्कुल सही हो जाएगा। वर्णमाला से होना चाहिए, इस ऑप्शन को टिक करके गलती जो है वो मत करिएगा, ये आपका ऑप्शन नहीं होगा। प्रश्न को ध्यान से समझ लीजिएगा, पढ़ने का प्रारंभ यहाँ पर पूछा गया था। चलिए शुरू कर लेते हैं अब अपने प्रश्न। तो पहला प्रश्न कह रहा है कि बच्चों की मौखिक भाषा का सतत आकलन करने का सबसे बढ़िया तरीका जो है वो कौन सा होता है। आपको क्या चेक करना है? बच्चों की मौखिक भाषा। तो सबसे बढ़िया तरीका कौन सा होगा, ये है चार ऑप्शन। पहला कह रहा है कि प्रश्नों के उत्तर पूछना, दूसरा कह रहा है कि विभिन्न संदर्भों में बातचीत, तीसरा कह रहा है कि सुने हुए को दोहराने के लिए कहना, और चौथा कह रहा है कि शब्द पढ़वाना। तो सबसे बढ़िया कौन सा तरीका होगा मौखिक भाषा का यदि आपको सतत आकलन करना है किसी भी बच्चे का। बात करते हैं उत्तर की कौन सा सही होगा, तो आपका ऑप्शन नंबर बी आपका सबसे ज्यादा सही होगा, यानी कि विभिन्न संदर्भों में बातचीत के माध्यम से आप जो मौखिक भाषा का सतत आकलन है वो सबसे बढ़िया तरीके से जो है वो कर सकते हैं। प्रश्न के उत्तर पूछना आपका ऑप्शन क्यों नहीं होगा? क्योंकि ये एक आपकी लिमिट तय कर रहा है, क्योंकि केवल और केवल प्रश्न के उत्तर पूछने से ही आप मौखिक भाषा का आकलन नहीं कर सकते। संप्रेषण या नॉर्मल कम्युनिकेशन होता है उसके माध्यम से भी आप आकलन कर सकते हैं। तीसरा ऑप्शन कह रहा है सुने हुए को दोहराने के लिए कहना, तो ये आपका कोई तरीका ही नहीं है, क्योंकि विचार जो बच्चा है वो होता है अपने मन से भी बोल सकता है, जरूरी नहीं कि वो दोहरा के लिए ही बोले। इसी प्रकार शब्द पढ़वाना भी आपका ऑप्शन कट जाएगा, तो बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए देखते हैं अपना अगला दूसरा प्रश्न कि भाषा में सतत और व्यापक आकलन का उद्देश्य जो है वो क्या होता है। चार ऑप्शन है, आपको बताना है इन चारों में से कौन सा जो है वो सही होगा। भाषा के व्याकरण का आकलन करना, भाषा के मौखिक और लिखित रूपों के प्रयोग की क्षमता का आकलन, पढ़कर समझने की क्षमता का आकलन या वर्तनी की अशुद्धि के बिना लिखने की क्षमता का आकलन। तो सतत और व्यापक आकलन का उद्देश्य क्या होता है, ये यहाँ पर पूछा गया है। तो चलिए, अब तक आपने उत्तर सोच लिया होगा, बिल्कुल आपका ऑप्शन नंबर बी सबसे बेस्ट होगा कि जो भाषा है उसके मौखिक और लिखित जो रूप हैं, इनके रूपों की प्रयोग जो है उसकी क्षमता का आकलन आपका भाषा में सतत और व्यापक आकलन से संबंधित होता है। तो ये आपका ऑप्शन बिल्कुल जो है वो सही हो जाएगा। उद्देश्य के अंतर्गत आप कह सकते हैं यही जो है वो आता है। व्याकरण का आकलन आपका नहीं आएगा क्योंकि वो भी आपका कहीं ना कहीं एक क्षेत्र को ही सीमित कर रहा है। सतत और व्यापक मूल्यांकन में आप आसपास की सारी चीजों को देखते हैं, बच्चे का वातावरण भी देख रहे हैं, बच्चे का स्वभाव भी देख रहे हैं, तो आपका व्याकरण एक कहीं ना कहीं एक पुस्तक से ही जो है वो सीमित कर रहा है आपका जो उद्देश्य है उसको, इसलिए आपका ऑप्शन ए जो है वो नहीं होगा। इसी प्रकार आपका पढ़कर समझने की क्षमता का आकलन और वर्तनी की अशुद्धि के बिना लिखने की क्षमता का आकलन, ये सभी आपके नहीं होंगे। सबसे बेस्ट आपका हो जाएगा भाषा के मौखिक और लिखित रूपों के प्रयोग की क्षमता का आकलन। देखते हैं तीसरा प्रश्न। तीसरा प्रश्न कह रहा है कि भाषा कक्षा में विभिन्न जो दृश्य श्रव्य साधन है उनका उपयोग का उद्देश्य इनमें से कौन सा जो है वो नहीं है। तो चार ऑप्शन दे रखे हैं। पहला कह रहा है कि सभी प्रकार के बच्चों की आवश्यकताओं का ध्यान रखना, बिल्कुल आपका ये हो सकता है। श्रव्य दृश्य जो सामग्री है, बहुत से ऐसे बच्चे होते हैं जिनको आप बोल कर पढ़ाएँगे उनको नहीं समझ में आएगा, आप पिक्चर दिखा दीजिए, कोई वीडियो दिखा दीजिए या कोई दृश्य श्रव्य सामग्री का यूज कर लीजिए तो बच्चे को बढ़िया समझ में आएगा। तो आप कह सकते हैं सभी प्रकार के बच्चों की आवश्यकताओं का ध्यान रखना इसमें उद्देश्य में जो है वो आता है, जबकि प्रश्न में आपका उद्देश्य नहीं पूछा गया है। दूसरा कह रहा है कि सीखने सिखाने की जो प्रक्रिया है उसको रुचिकर बनाना, तो ये तो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट होता ही है, यही मेन उद्देश्य ही होता है दृश्य श्रव्य जो सामग्री है या साधन है उसका यूज, तो आपका ऑप्शन बी भी बिल्कुल सही होगा। तीसरा कह रहा है कि विद्यालय प्रमुख जो है उसके निर्देशों का पालन करना, ये आपका उतना नहीं होगा क्योंकि जो विद्यालय के निर्देश होते हैं, दिशा निर्देश होते हैं, उससे आपका श्रव्य दृश्य सामग्री का कोई लेना देना नहीं है। और चौथा कह रहा है आधुनिक तकनीक को कक्षा में लाना, ये भी आपका बिल्कुल सही होगा। क्यों? क्योंकि पहले देखिए आप बच्चे ब्लैक बोर्ड पे पढ़ते थे, आजकल स्मार्ट बोर्ड पे पढ़ रहे हैं, तो आधुनिक तकनीक का समावेश हो रहा है शिक्षा में, जो बच्चे हैं और ज्यादा इंटरेस्ट ले रहे हैं, तो ये भी आपका उद्देश्य में आ जाएगा, जबकि आपका ऑप्शन सी जो है वो नहीं आएगा उद्देश्य में, यही आपसे जो है वो पूछा गया था। ऑप्शन सी जो है आपका सही हो जाएगा। चलिए देखते हैं अपना अगला प्रश्न चौथा, कि पाठ्य पुस्तक की जो भाषा है, चार ऑप्शन दे रखे हैं, तत्सम प्रधान होनी चाहिए, तद्भव प्रधान होनी चाहिए, अधिकाधिक कठिन शब्दों से युक्त होनी चाहिए, या बच्चों की घर व समुदाय की भाषा से मिलती जुलती होनी चाहिए। तो चार ऑप्शन है, आपको बताना है कि पाठ्य पुस्तक की भाषा जो है वो कैसी होनी चाहिए।
तो चलिए बात करते हैं उत्तर की कौन सा सही होगा। बिल्कुल आपका ऑप्शन नंबर डी आपको पढ़ने से ही समझ में आ रहा होगा कि बच्चों की घर और समुदाय की भाषा से मिलती जुलती होनी चाहिए। रीजन क्या है कि बच्चे जो पढ़े कम से कम उनको समझ में तो आए कि वो पढ़ क्या रहे हैं। तत्सम प्रधान क्यों होगी, बच्चे समझ ही नहीं पाएंगे। तद्भव प्रधान क्यों होगी, बच्चे नहीं समझ पाएंगे। अधिकाधिक कठिन शब्दों से युक्त तो बिल्कुल ही आपका ऑप्शन कट हो जाएगा। बचा कौन सा, ऑप्शन नंबर डी, यही आपका बिल्कुल जो है वो सही हो जाएगा। बढ़ते अपने अगले प्रश्न पांच की तरफ कि प्राथमिक स्तर पर भाषा सिखाने से क्या तात्पर्य है? भाषा का व्याकरण सिखाना, उच्च स्तरीय साहित्य पढ़ाना, भाषा का प्रयोग सिखाना या भाषा वैज्ञानिक जो तथ्य हैं वो स्पष्ट करना। तो चार ऑप्शन है, आपको बताना है प्राथमिक स्तर पर यानी कि प्राइमरी लेवल पर जो भाषा सिखाई जाती है उसका क्या जो है वो तात्पर्य होता है। तो चलिए बात करते हैं उत्तर की कि कौन सा सही होगा, सबसे बेस्ट ऑप्शन होगा। तो बिल्कुल आपका ऑप्शन नंबर सी जो है वो सही हो जाएगा, यानी कि जो भाषा है उसका प्रयोग सिखाना, ये प्राइमरी लेवल पर भाषा सिखाने का तात्पर्य होता है। ऐसा नहीं कि आपको कोई चीज रटाई जाए, ये कोई रीजन नहीं होता। जैसे कि यहाँ पर क्या लिखा है, भाषा का व्याकरण सिखाना, क्लास में व्याकरण सिखाया जाता है, ये बिल्कुल सही है, परंतु मेन उद्देश्य क्या होता है उसको आप दैनिक जीवन में यूज कीजिए। आप जो चीजें बोल रहे हैं वो शुद्ध बोलिए, जैसे कि शा शा अलग अलग प्रकार के होते हैं। तो भाषा सिखाने का मेन तात्पर्य यही होता है कि भाषा का आप प्रयोग कर सकें। उच्च स्तरीय साहित्य पढ़ाना भी नहीं होता और भाषा वैज्ञानिक जो तथ्य हैं वो भी स्पष्ट करना नहीं होता है। आपका ऑप्शन सी जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न छह की तरफ कि घर की भाषा और विद्यालय में पढ़ाई जाने वाली भाषा कैसी हो सकती है, यानी कि चार ऑप्शन है, सदैव समान होती है, समान हो सकती है, सदैव अलग होती है या सदैव टकराहट से जो है वो गुजरती है। चार ऑप्शन है, आपको बताना है कि घर की भाषा और विद्यालय में पढ़ाई जाने वाली भाषा, इन चारों में से कौन सा जो है वो सही होगा। तो चलिए बात करते हैं उत्तर की कौन सा सही होगा। बिल्कुल आपका ऑप्शन नंबर बी सही हो सकता है, यानी कि समान हो सकती है। यहाँ पर क्या लिखा है, हो सकती है, ये नहीं कह सकते आप कि सदैव समान होगी। आपका क्या घर की भाषा और विद्यालय में भाषा जो पढ़ाई जा रही है वो सदैव समान होगी? बिल्कुल नहीं होगी, क्योंकि बहुत से ऐसे क्षेत्र हैं, गांव हैं, वहां से बिलोंग करते हैं, उनकी भाषा क्षेत्रीय भाषा अलग होती है, विद्यालय में जो पढ़ाई जा रही है वो भाषा अलग होती है। तो सदैव आपका तो ऑप्शन ऐसे ही कट जाएगा। सदैव अलग होती है ऐसा भी नहीं है, बहुत से बच्चे हैं जो कि यहीं शहर में पढ़ रहे हैं और शहर में ही विद्यालय है, वहाँ की भाषा वहाँ की भाषा दोनों की समान है, तो आप कह सकते हैं अलग भी नहीं होती है। इसी प्रकार सदैव टकराहट से गुजरती है, ये भी आपका ऑप्शन कट जाएगा। आपका बचा ऑप्शन कौन सा, ऑप्शन नंबर बी की समान जो है वो हो सकती है, सदैव जो है वो नहीं होती है, तो आपका ऑप्शन बी सही हो जाएगा। चलिए देखते हैं अपना अगला प्रश्न सातवां प्रश्न कह रहा है कि प्राथमिक स्तर पर यानी कि प्राइमरी लेवल पर हिंदी भाषा शिक्षण के लिए सबसे अधिक महत्वपूर्ण जो है वो क्या है। एक चीज यहाँ पर मैं और आपको बताना चाहूंगा कि प्रश्न में यहाँ पर प्राथमिक स्तर लिखा है या उच्च प्राथमिक स्तर, इस चीज को सदैव ध्यान में रखिएगा, क्योंकि प्रश्न जब आप पढ़ते हैं तो आपका सारा कंसंट्रेशन लास्ट वाले पोर्शन पे होता है, परंतु यदि यहाँ पर प्राथमिक स्तर की जगह उच्च प्राथमिक लिखा होगा तब आपका उत्तर ही सीधे बदल सकता है। इसलिए मैंने कहा कि ये चीज ध्यान में रखिएगा। अपर प्राइमरी देख रहे होंगे पेपर तो वहां पर अधिकतर आपको उच्च प्राथमिक ही लिखा देखने को मिलता है। तो चार ऑप्शन दे रखे हैं, आपको बताना है कि हिंदी भाषा शिक्षण के लिए सबसे अधिक महत्वपूर्ण क्या है। क्या पाठ्यपुस्तक महत्वपूर्ण है, क्या उच्च स्तरीय तकनीकी यंत्र महत्वपूर्ण है, क्या व्याकरणिक नियमों का स्मरण महत्वपूर्ण है या भाषा प्रयोग के अवसर महत्वपूर्ण है। तो चार ऑप्शन है, आपको बताना है इन चारों में से कौन सा सही होगा। तो चलिए बात करते हैं उत्तर की। आपने उत्तर अब तक अवश्य सोच लिया होगा, बिल्कुल आपका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। सबसे ज्यादा जो महत्वपूर्ण है वो ये है कि भाषा प्रयोग के अवसर प्रदान किए जाएं, यानी कि आपको सिखा तो दिया गया कि क्या-क्या भाषा में है, वर्णमाला, व्याकरण, सारी चीजें बता दी गई, परंतु उसको यूज भी तो आप करें अपने दैनिक जीवन में, तो उसके ज्यादा से ज्यादा अवसर प्रदान किए जाएं, ये सबसे अधिक महत्वपूर्ण होता है। पाठ्य पुस्तक आपका एक क्षेत्र सीमित कर रहा है, उच्च स्तरीय तकनीकी यंत्र ऐसे ही कट जाएगा, व्याकरणिक नियमों का स्मरण यहाँ पर लिखा है, रटंती प्रणाली एनसीएफ तुरंत नकारता है, तो ये भी आपका नहीं होगा, आपका ऑप्शन डी जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके अलावा वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक भी ज्यादा से ज्यादा अवश्य कर दीजिएगा, ताकि इसी प्रकार सभी मैं आपको अच्छे से अच्छे प्रश्न करा दूं, ताकि प्रश्न जब आप पेपर में दें तो बिल्कुल भी आपका यहाँ पर जो पंद्रह नंबर के पेडागॉजी सेक्शन के आते हैं पूरे पूरे आप क्वेश्चन जो है वो करके आए, क्योंकि बाकी जो पंद्रह प्रश्न होते हैं वो आपके दो पैराग्राफ आते हैं, तो वो आपको पैराग्राफ देखकर ही प्रश्न जो है वो करना होगा। चलिए देखते हैं अपना अगला प्रश्न, आठवां प्रश्न आपका कह रहा है कि हिंदी प्रयोग के विविध रूपों को जानने के लिए सर्वाधिक उपयोगी साधन जो है वो हो सकता है। शिक्षण की विधियों का संपूर्ण ज्ञान, सुंदर ढंग से छपी पुस्तकें, उच्च स्तरीय लेखन सामग्री या बाल साहित्य का विविध उपयोग। आपको बताना है कि हिंदी प्रयोग के जो विविध रूप होते हैं उनको जानने के लिए सबसे उपयोगी साधन इनमें से कौन सा हो सकता है। तो चलिए बात करते हैं उत्तर की कौन सा सही होगा। तो बिल्कुल यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, यानी कि जो बाल साहित्य है उसका विविध उपयोग जो है वो हिंदी प्रयोग के विविध रूपों को जानने के लिए सबसे बढ़िया साधन जो है वो हो सकता है। यहाँ पर जो बाल साहित्य लिखा है ये क्या होता है ये आपको पता होगा, तो बिल्कुल आप ऑप्शन एक बार में ही देख के टिक कर ले जाएंगे। बाल साहित्य जो होता है वो छोटी उम्र के जो बच्चे होते हैं उनको ध्यान में रखकर लिखा गया साहित्य होता है। तो जब प्राथमिक स्तर की बात ही हो रही है, जो सेट आप देख रहे हैं प्राथमिक स्तर के लेवल का है, तो आप ये समझ रहे हैं कि जब छोटे बच्चे जो हैं उनको ध्यान में रख कर लिखा गया साहित्य है तो भाषा जो प्रयोग है उसके भी उसमें आपको विविध रूप देखने को मिलेंगे, इसलिए सबसे ज्यादा उपयोगी साधन आपका यही जो है वो हो जाएगा। अन्य ऑप्शन को भी एक बार देख लीजिए। शिक्षण की जो विधियां हैं उनका संपूर्ण ज्ञान, ये ऑप्शन आपका कंफ्यूज बिल्कुल कर सकता है कि टीचिंग टेक्निक जो है वो जो टीचर है उसको आना चाहिए, परंतु उससे क्या हिंदी प्रयोग के विविध रूपों को जानने के लिए आप उपयोगी साधन के तौर पर देख सकते हैं, तो वहां पर आपका ये ऑप्शन कट हो जाएगा। वैसे ये आपका ऑप्शन अच्छा है कि शिक्षण की जो विधियां हैं उसका संपूर्ण ज्ञान जो टीचर है उसको होना चाहिए। दूसरा कह रहा है कि सुंदर ढंग से छपी पुस्तकें, इससे कोई मतलब नहीं है। उच्च स्तरीय लेखन सामग्री, इसका भी कोई मतलब नहीं है, तो आपका ऑप्शन डी ही जो है वो सही हो जाएगा। देखते हैं चलिए अपना अगला प्रश्न नौ। प्रश्न कह रहा है कि कक्षा एक और दो के बच्चे के लिए आप किस तरह की कहानी का जो है वो चयन करेंगे। लेवल सबसे देखिए सबसे पहले कि कक्षा एक और दो की बात की जा रही है और उसके बाद यहाँ पर कहानी का चयन पूछा गया है। पहला ऑप्शन कह रहा है कि जिसमें बहुत सारे पात्र हों। आप क्या सोचिए कि कक्षा एक और दो का छात्र है वो बहुत सारे कैरेक्टर याद रख सकता है, तो आपका ये ऑप्शन अन्य ऑप्शन की तुलना में कहीं ना कहीं आप पहले ही निगलेक्ट कर सकते हैं, परंतु प्रश्न के ऑप्शन भी आगे पढ़ना है तो आगे पढ़ते हैं, जिसमें दो ही पात्र हो, हो सकता है। आगे कह रहा है कि जिसके शब्दों, वाक्यों और घटनाओं के वर्णन की शैली चित्रात्मक हो। यहाँ पर एक बहुत बढ़िया वर्ड लिखा है, चित्रात्मक हो, यानी कि चित्रों पर आधारित हो। और जब कक्षा एक और दो की बात होती है तो बच्चे की आप पुस्तक कभी उठा के देखिए तो उसमें थ्योरी से ज्यादा आपको चित्र देखने को मिलते हैं। क्यों? क्योंकि बच्चा उससे चीजों को समझता है, बच्चे का इंटरेस्ट बनता है, इसलिए आपका ये ऑप्शन बिल्कुल सही हो सकता है। चौथा ऑप्शन क्या है कि जो बहुत छोटी हो कहानी, ये आपका भी उतना अच्छा नहीं है जितना आपका ऑप्शन सी है। तो उत्तर तो आपको बिल्कुल समझ में आ गया होगा कि आपका ऑप्शन सी जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा कि जिसके शब्दों, वाक्यों और घटनाओं के वर्णन की जो शैली है वो चित्रात्मक जो है वो हो। यही आपका कक्षा एक और दो के बच्चों के लिए जो कहानी का चयन करेंगे वो आपकी सबसे बेस्ट जो है वो हो जाएगी। और बाकी आप ये तो समझ गए हैं कि चित्रात्मक हो, तो इसी कारण इस ऑप्शन को आप सबसे पहले जो है वो टिक करेंगे। चलिए देखते हैं अब अपना अगला प्रश्न, दसवां प्रश्न आपका क्या कह रहा है कि प्राथमिक स्तर पर भाषा शिक्षण की प्राथमिकता क्या होनी चाहिए। भाषा शिक्षण के संबंध में पूछा गया है और प्राइमरी लेवल पर पूछा गया है। पहला ऑप्शन कह रहा है कि कविता और कहानी के द्वारा केवल श्रवण कौशल का विकास करना।
क्या केवल यहाँ पर वर्ड लगा ये कभी सही हो सकता है? मैंने इससे पहले जो पिछला सेट कराया था उसमें देखिए केवल वाले, मात्र वाले बहुत से प्रश्न कराए थे ताकि आपकी वहां पर समझ अच्छी हो सके। तो आप इसको ऐसे ही काट सकते हैं, परंतु आगे भी ऑप्शन पढ़ लीजिए। दूसरा कह रहा है कि बच्चों की रचनात्मकता और मौलिकता को पोषित करना, बिल्कुल हो सकता है। तीसरा कह रहा है कि बच्चों की चित्रांकन क्षमता का विकास करना, बिल्कुल हो सकता है। और चौथा कह रहा है केवल बोलकर पढ़ने की क्षमता, केवल लिखा हुआ है, आप ऑप्शन डायरेक्ट काट सकते हैं। ये चीज मैंने पहले भी बताई है, अभी फिर से मैं बता रहा हूं कि केवल को आप तभी काटिएगा जब प्रश्न एक बार पढ़ लीजिएगा। प्रश्न में पॉजिटिव सेंस में पूछा गया है तो आपका केवल यदि लगा होगा तो ये निगेटिव सेंस दर्शा रहा है, इसलिए आपका मैं यहाँ पर डायरेक्ट काट रहा हूं। प्रश्न में काफी बार लिखा होता है प्राथमिकता नहीं होनी चाहिए, तब आपका केवल वाला उत्तर भी सही हो सकता है। I hope मेरी बात आप समझ रहे होंगे। अब बचे ऑप्शन कौन से हैं, बी और सी। इसमें सोचिए कौन सा जो है सही होगा, ऑप्शन बी या सी। तो चलिए बात करते हैं उत्तर की कौन सा सही होगा। अब तक आपने सोच अवश्य लिया होगा, तो बिल्कुल आपका ऑप्शन नंबर बी जो है वो सही हो जाएगा, यानी कि जो बच्चों की रचनात्मकता और मौलिकता है उसको पोषित करना चाहिए। मौलिकता क्या होता है आपका? नवीनता, ताकि बच्चों में क्रिएटिविटी आए, नए नए जो गुण हैं वो आए। अब यहाँ पर एक चीज और समझिए कि अभी तो मैंने बताया था प्राथमिक लेवल पर चित्रांकन क्षमता, यानी कि चित्रों पर आधारित जो पाठ्य सामग्री है वो होनी चाहिए, वो बहुत अच्छा होता है। तो यहाँ पर ये ऑप्शन क्यों नहीं सही हुआ? क्योंकि प्रश्न में यहाँ पर भाषा शिक्षण के संबंध में पूछा गया है। जो इससे पहले प्रश्न था वो कहानियों के संबंध में पूछा गया था। कहानियों में चित्र होंगे तो बच्चा रुचि लेगा, वो वहां पर जरूरी है, परंतु जब भाषा शिक्षण की प्राथमिकता होगी तब वहां पर चित्रों का क्या काम होगा, तब वहां पर आपका रचनात्मकता और मौलिकता को पोषित करना, ये आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। I hope option भी आपको अलग-अलग समझ में आ रहे हैं। चलिए देख लेते हैं अपना अगला प्रश्न ग्यारहवां कि पढ़ने का प्रारंभ कहानियों से होना चाहिए, कविताओं से होना चाहिए। ये वाला प्रश्न मैंने आपसे पूछा था और इसका उत्तर मैंने आपको बता दिया था कि अर्थपूर्ण सामग्री से होना चाहिए। चलिए देखते हैं अपना अगला प्रश्न बारह। प्रश्न आपका कह रहा है कि भाषा के बारे में कौन सा कथन जो है वो उचित है। उचित है यहाँ पर पूछा गया है, यानी कि पॉजिटिव वाला पूछा गया है। पहला ऑप्शन कह रहा है कि भाषा एक नियमबद्ध व्यवस्था है। दूसरा ऑप्शन कह रहा है कि भाषा व्याकरण का अनुसरण करती है। तीसरा कह रहा है कि भाषा और बोली में कभी भी कोई भी संबंध नहीं होता है। और चौथा कह रहा है कि भाषा अनिवार्यता लिखित होती है। तो आपको क्या बताना है कि भाषा के बारे में कौन सा कथन उचित है। तो चार ऑप्शन है, आपको बताना है कौन सा सही होगा।
तो चलिए बात करते हैं उत्तर की कौन सा सही होगा। तो बिल्कुल आपका ऑप्शन ए सही हो जाएगा कि भाषा एक नियमबद्ध व्यवस्था जो है वो होती है। आपको ध्यान होगा इससे पहले जो मैंने सेट कराया था उसमें सेम यही कथन आया था। मैंने ये भी कहा है कि प्रीवियस ईयर आप अच्छे से लगा लेंगे तो आपके काफी हद तक जो प्रश्न है वो आसानी से हल हो जाएंगे। जो पैटर्न होता है वो लगभग वही रहता है, प्रश्नों का जो तरीका होता है वो जो है वो बदल जाता है। दूसरा ऑप्शन क्या कह रहा था कि भाषा व्याकरण का अनुसरण करती है, तो ऐसा नहीं है। भाषा आप दैनिक जीवन में जो यूज करते हैं जरूरी नहीं कि वो सभी व्याकरण पर ही आधारित हो। आप क्षेत्रीय भाषाओं को ले लीजिए या अन्य भाषाओं को ले लीजिए तो अलग-अलग आप कह सकते हैं, उस आधार पर ऑप्शन बी आपका कट हो जाएगा। दूसरा कह रहा है कोई भी संबंध, तीसरा ऑप्शन जो है वो कह रहा है भाषा और बोली कभी भी कोई भी संबंध नहीं होता है, तो आपका बिल्कुल कट हो जाएगा। और भाषा अनिवार्यता लिखित होती है ऐसा भी नहीं है, तो ये भी आपका ऑप्शन कट हो जाएगा। तो आपका ऑप्शन ए जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा कि भाषा एक नियमबद्ध व्यवस्था है। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न थर्टीन की तरफ। प्रश्न आपका कह रहा है कि प्राथमिक कक्षाओं में रोल प्ले भूमिका निर्वाह का उद्देश्य होना चाहिए। चार ऑप्शन दे रखे हैं, आपको बताना है कि इन चारों में से कौन सा सही होगा। एक पद्धति के रूप में इसका उपयोग करना, या विभिन्न संदर्भों में भाषा प्रयोग के अवसर प्रदान करना, या बच्चों को अनुशासित रखना, या बच्चों को अभिनय सिखाना। तो रोल प्ले का उद्देश्य इनमें से कौन सा होना चाहिए? देखते हैं आप भी बहुत से विद्यालयों में या डीएलएड बीटीसी के लेवल पर भी बहुत से नाटक, नुक्कड़, मंच इनका आयोजन किया जाता है, तो वो आपका अपर प्राइमरी लेवल पर है, परंतु यहाँ पर क्या पूछा गया है प्राथमिक स्तर पर, तो आपको बताना है प्राइमरी लेवल पर जो रोल प्ले कराया जाता है उसका उद्देश्य है वो क्या होता है। तो चलिए बात करते हैं उत्तर की। तो बिल्कुल आपका ऑप्शन बी सही हो जाएगा कि विभिन्न संदर्भों में भाषा प्रयोग के अवसर प्रदान कराना, ये आपका सबसे बेस्ट होगा। एक पद्धति के रूप में ही इसका उपयोग करना, ये आपकी लिमिट तय कर रहा है, तो आपका ऑप्शन ए तो आप ऐसे ही काट सकते हैं। बच्चों को अनुशासित कर रखना, किस प्रकार से आप अनुशासन को उससे जोड़ रहे हैं रोल प्ले से, बिल्कुल आपका गलत हो जाएगा ऑप्शन। और बच्चों को अभिनय सिखाना, ये आपका हो सकता है कुछ हद तक कि बच्चे जो है छोटे लेवल पर आप चीजें बहुत सी सिखाना चाहते हैं, परंतु ये उद्देश्य नहीं होता है। उद्देश्य होता है विभिन्न संदर्भों में भाषा प्रयोग के अवसर प्रदान कराना। तो ये आपका ऑप्शन बी वाला जो है वो सही हो जाएगा। चलिए देखते हैं अपना अगला प्रश्न 14, और ये हमारा लास्ट प्रश्न होगा। इसके बाद एक प्रश्न हम आपसे भी जो है वो पूछेंगे। तो चलिए देखते हैं अपना प्रश्न कि कक्षा में कुछ बच्चे लिखित समय वर्तनी संबंधित त्रुटियां करते हैं, भाषा शिक्षक के रूप में आप क्या करेंगे? कुछ बच्चे हैं क्लास में आपको ऐसे देखने को मिलते हैं कि वो लिखते टाइम कुछ वर्तनी संबंधित त्रुटि जो है वो कर रहे हैं।
आप देखते हैं शिक्षक के रूप में तो आप क्या करेंगे? उन्हें सख्त निर्देश देंगे कि वे आगे से गलती ना करें। दूसरा कह रहा है कि उनसे त्रुटियों पर बिल्कुल ध्यान नहीं देंगे उनकी त्रुटियों पर, या उनसे शब्दों को 20 बार लिखने के लिए कहेंगे, या शब्दों का सही रूप लिखते हुए बच्चों को दोनों तरह के शब्द अवलोकन करके अंतर पहचानने का अवसर देंगे। तो ये चार ऑप्शन है, आपको बताना है कि इन चारों में से कौन सा सही होगा। और वीडियो अभी तक आपने लाइक ना किया हो तो इतनी सारी इंफॉर्मेशन हम आपको प्रोवाइड करा रहे हैं, तो एक लाइक तो आपका बनता ही है। चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब भी अवश्य कीजिएगा ताकि इसी प्रकार आपको डेली शाम के आठ बजे CTET की क्लास और दोपहर तीन बजे CTET की क्लास जो है वो मिलती रहे। ये दोनों टाइम फिक्स हैं। नोटिफिकेशन आपको ना मिले तो भी आप आकर लाइव देख सकते हैं। और टेलीग्राम चैनल से भी यदि आप ना ऐड हो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक में आपको जो है वो लिंक मिल जाएगी, उस पर क्लिक करके आप जो है वो ऐड हो सकते हैं या डायरेक्ट भी Balaji Study Adda सर्च करके ऐड हो सकते हैं। वहां पर आपको पीडीएफ और उसके साथ साथ सभी वीडियो के नोटिफिकेशन भी जो है वो मिलते रहते हैं। चलिए अब बात करते हैं इसके उत्तर की। तो बिल्कुल आपका ऑप्शन डी सही हो जाएगा कि शब्दों का सही रूप लिखते हुए बच्चों को दोनों तरह के शब्द जो अवलोकन है उनको करके अंतर पहचानने का अवसर प्रदान करना चाहिए। कहने का मतलब यहाँ पर क्या है, जैसे कि कोई चीज जो है, कोई शब्द ले लिया आपने, वो बच्चे ने गलत लिखा है और आपने क्या किया, उसको सही तरीके से लिख के बच्चे को दिखाया। तो वही प्रश्न ऑप्शन में कह रहा है कि शब्दों का सही रूप लिखते हुए और फिर बच्चे को क्या किया आपने, दोनों तरह के जो शब्द हैं उनका अवलोकन, अवलोकन मतलब देखना, देखकर उनको अंतर पहचानने का अवसर देंगे। जो बच्चा सही और गलत दोनों को देखेगा तब वो आपको जो आपने उसको सिखाना चाहते हैं वो धीरे-धीरे जो है वो सीख जाएगा और जो वर्तनी संबंधी जो त्रुटि है वो जो है वो कम कर देगा और धीरे-धीरे समाप्त जो है उसकी त्रुटि हो जाएगी। तो ये आपका ऑप्शन डी जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए अब देख लेते हैं वो प्रश्न, जैसे कि सभी वीडियो में हम आपसे एक ना एक प्रश्न पूछते हैं। इस वीडियो का आपके लिए प्रश्न ये है कि भाषा हमारे परिवेश में जो है वो बिखरी हुई मिलती है। आप देखते भी हैं तो ये कथन किस पर लागू नहीं होता है? अखबारों पर, विज्ञापन पर, साइन बोर्ड पर या भाषा प्रयोगशाला। ये आपका प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है। तो देखते हैं इसका उत्तर कितने लोग जो है वो सही बताते हैं। Option A B C D. तो ये कथन यानी कि भाषा हमारे परिवेश में बिखरी मिलती है, किस पर लागू नहीं होता है? इसका उत्तर वीडियो के मेन कमेंट में टाइप करके अवश्य बताइएगा। इसका आंसर हम अगले वाले पार्ट में जो है वो बताएंगे। तो इसी के साथ हमारे आज का पार्ट समाप्त होता है। आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक अवश्य कीजिएगा, नए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, thank you for watching.